हेलो स्टूडेंट, आज आ, हम आपको फूड एंड nutrition का जो पेपर था ऑब्जेक्टिव टाइप उसको सॉल्व करेंगे, उसको उसके आंसर बताएंगे। तो सबसे पहले लेते हैं हम जो मैंने ये पेपर लिया है, ये है objective type question paper, MCQs हैं इसमें। इसमें पी इसके जो सीरीज़ ली है हमने, उसमें हम सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, a substance needed by the body for growth, energy, repair and maintenance is called. वो पोषक तत्व जो हमारी बॉडी के लिए मरम्मत या पोषण हेतु आवश्यक होता है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, nutrient, carbohydrate, fatty acid and calorie. तो इसमें इसका आंसर है नंबर वन, न्यूट्रिएंट कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है nutrient present in sugar. Sugar में कौन सा न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होता है? तो वो उसका आंसर है कार्बोहाइड्रेट। थर्ड है the percentage of water in human body is, तो मानव शरीर में कितना परसेंट वाटर होता है? तो उसका आंसर है सिक्सटी परसेंट। नेक्स्ट है सी का ही, provide more than double the energy provided by carbohydrate और प्रोटीन इन ह्यूमन बॉडी, है ना। तो डबल एनर्जी प्रोटीन से मिलने वाली एनर्जी से डबल एनर्जी किससे प्राप्त होती है? वो उसमें फैट, विटामिन्स, मिनरल्स, स्टार्च में से इसका आंसर है फैट्स। उसके नेक्स्ट है, कोई नेक्स्ट क्वेश्चन है the component of food which help our body to fight against infections is, मतलब वो तत्व जो हमारी बॉडी में जो इन्फेक्शन बीमारियों से लड़ने में हेल्प करता है। तो ये इसमें चार ऑप्शन है, हिंदी में भी दिए हुए हैं, इंग्लिश में भी, फैट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च। तो इसका आंसर है प्रोटीन। नेक्स्ट है आ, हमारी बॉडी में जो हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मेशन होता है ब्लड में, उसके लिए कौन सा मिनरल्स आवश्यक होता है? तो कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, आयोडीन में से आंसर है इसका राइट आंसर is iron. फिर next, the mineral which controls the functioning of thyroid is, है ना। तो इसका आंसर है कैल्शियम, आयोडीन, मैग्नीशियम, जिंक में से आयोडीन। नेक्स्ट है एट क्वेश्चन, हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है आ, उसको कांस्टेंट बनाने में, स्थिर बनाने में आ, कौन क्या इनमें से सहायता करता है? Roughage, vitamins, energy giving food या वाटर। तो इसका आंसर है वाटर।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है jaggery is a good source of, गुड़ किसका अच्छा स्रोत है? तो वह है कार्बोहाइड्रेट का। The highest concentration of minerals are found in skin, arms and legs, both या बोन्स एंड टीथ। तो इसमें इसका आंसर आएगा हमारी हड्डियाँ एवं दांतों में मिनरल्स अधिक पाए जाते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a protein source of plant origin? Egg, milk, cheese, soybean में से तो प्लांट ओरिजिन क्या है? सोयाबीन। इसका आंसर है soybean. Deficiency of protein and carbohydrates in infants list leads to, अगर छोटे बच्चों में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाए तो क्या होता है इनमें से? तो मैरास्मस। इसका आंसर है मैरास्मस। नेक्स्ट है advantages of meal planning is, तो अगर हम मील प्लानिंग करेंगे तो इसके क्या-क्या लाभ हैं? Control over the food budget, right, diversity in diet, right, obtaining in balance diet, right, all of the above. इसका मतलब ये सब के सब सही हैं। नेक्स्ट आता है feeding only colostrum and breast milk is called exclusive breast feeding, formula feeding, both and A and B, complementary food. तो ये है ए इसका आंसर सही। नेक्स्ट है which vitamin C और minerals are needed in large amount during pregnancy for it for rapid cell proliferation. गर्भावस्था के दौरान कोशिकाओं के तीव्र विस्तार हेतु सबसे अधिक किसकी आवश्यकता होती है? तो, उम, इसमें है जो सबसे ज़्यादा आवश्यक होता है वो है फोल, folate and vitamin B twelve, इसका आंसर है। नेक्स्ट है a mother nutrition important to healthy pregnancy because it determines the development of adequate maternal iron stores and adequate fat supply for the mother, healthy support tissue, the placenta, amniotic sac, umbilical cord and uterus, या none of the above. Above. तो इसमें सी आंसर सही है, है ना, umbilical cord, placenta, amniotic sac etcetera. Next है result of physical activity during pregnancy may include, तो इसका है relief from morning sickness, right, weight loss, right, reduce stress, easier, uh, from child birth और ऑल ऑफ द अबव। तो इसमें है जो सबसे ज़्यादा रिलेवेंट लग रहा है रिड्यूस सी, इसका आंसर है C, reduce stress, easier labour and faster recovery from child birth. Next है अट्ठारह, एटीन नंबर में, breast milk is recommended for the first 12 month of life because it offers complete nutrition and to the infant. तो इसमें है fructose, immunological protection, A and B दोनों है इसमें इसका answer. When is world health day celebrated? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सेवेंथ ऑफ अप्रैल। इसके बाद है where is central food and technological research institute situated? तो कहाँ है ये? इन चारों में से इसका आंसर है मैसूर। नेक्स्ट है व्हेन वाज यूनिसेफ एस्टेब्लिश्ड? कब हुआ था यूनिसेफ की स्थापना? 1946। I C D S package of services comprises supplementary, ये स्कीम है जो कि supplementary food, nutrition, immunisation, health checkup, इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। The consequences of malnutrition is poor physical growth, physical handicap, death, all of the above. तो इसमें आएगा all of the above answer. The three D's pellagra denotes dermatitis, diarrhoea, dementia, all of the above, ये तीनों होते हैं थ्री डी का मतलब। This is not included in high fibre diet. इन चारों में से कौन सी हाई फाइबर डाइट में शामिल नहीं होती? तो रिफाइंड फ्लोर है इसका आंसर। तो ये अभी ये 25 क्वेश्चन हमने ये किए।